हाय फ्रेंड्स, मैं गुंजन, मैं आपका स्वागत करती हूँ bhagyalakshmi annpurna kitchen में। आज हम बनाएंगे ढोकला। ढोकला बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनेगा और ये स्पंजी भी बहुत है। तो आप देख सकते हो कितना जालीदार और स्पंजी बना हुआ है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना इस तरीके से, बहुत ही डिलीशियस बनेगा। तो अब चलो चलते हैं बनाने के लिए। <clears throat> इसे बनाने के लिए हमने बेसन लिया है एक कटोरी, इसे हमने अच्छे से छान लिया था। अब इसे हम एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो हम इसको एक कटोरे में डाल लेते हैं। तो इसमें अब हम एक एक करके सारे मसाले ऐड कर लेते हैं। तो हम इसमें थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, ज़्यादा मसाला नहीं पड़ता इसमें। तो इसमें हमने हल्दी डाला है। अब इसमें हम चार चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी पाउडर हमने डाला है इसमें, तो आप अपने अनुसार डालें। हमने दो चम्मच चीनी पाउडर डाला है, तो इसे भी ऐड कर लिया हमने। और थोड़ा सा नमक डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालें। अब ये है हमारा सिट्रिक एसिड है, ये नींबू के फूल भी बोलते हैं इसको। तो इसमें अब हम थोड़ा सा गुनगुना पानी डाल के इसे घोल लेते हैं, पूरा घोल लेंगे एकदम अच्छे से इसको। तो ये अच्छे से घोल चुके हैं। तो अभी एक एक करके सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें हमने मिला लिया है। अब अच्छे से मिला लें, क्योंकि हल्दी कहीं भी रहेगा थोड़ा बहुत तो पीला पीला रेड रेड दाग हो जाएगा, इसलिए अच्छे से इसे पहले मिला लें। और हमने जो ये सिट्रिक एसिड घोल के रखा था वो डाल दिया है इसके अंदर। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छे से बेटर बनाएंगे। तो हम हल्का हल्का पानी डाल के इसका बेटर बना लिए हैं। तो आप देख सकते हो कितना ही स्मूथ और अच्छा बना हुआ है ये बेटर। तो इसे हम अच्छे से स्मूथ इस तरीके का बेटर बनाएंगे। तो आप देख सकते हो। तो इसे ढक के हम आधा घंटा के लिए रख देंगे। अगर आपके पास टाइम हो तो रख दें, वरना पंद्रह मिनट में भी ये बन जाएगा बहुत अच्छे से। तो इसे हम अब एक प्लेट को ग्रीस कर लेते हैं। तो इसमें हम थोड़ा सा डाल दिया तेल और इसे अच्छे से चारों तरफ से लगा लेते हैं। और एक कढ़ाई में हम तब तक पानी उबलने के लिए चढ़ा दे रहे हैं। जब तक ये पानी उबलेगा तब तक हम इसमें और भी इंग्रेडिएंट डाल देंगे। तो हमारा आधा घंटा हो चुका है। तो चलिए तो हम इसे देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो ये बहुत अच्छे से फर्मेंट हो चुका है। तो इसमें हमने एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर डाला है।
खाने वाला सोडा, मीठा सोडा जिसे बोलते हैं, उसे डाल के थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से मिला लेते हैं। तो आप देख सकते हो कितना फ्लफ़ी और कितना उससे उठ चुका है, पूरा अच्छे से राइस हो चुका है हमारा बेसन और कितना ही फ्लफ़ी लग रहा है देखने में। ये बहुत ही अच्छा और टेस्टी बनता भी है और स्पंजी। तो आप एक बार ज़रूर इस तरीके से ट्राई करना। अगर पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट में ज़रूर लिख के बताना ये वीडियो आपको कैसा लगा और फैमिली फ्रेंड के साथ भी शेयर करना मत भूलना और ऑल बटन पे ज़रूर दबाना जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। तो हमने ये प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है सारा और हमें ज़रा पानी ये बॉयल हो चुका है। तो आप देख सकते हो अच्छे से बॉयल कर हो गया है पानी। तो अब हम इसमें वो ट्रे डाल के इसे हम ढक के 20 मिनट तक पकाएंगे मीडियम आंच पे। आपका फ्लेम जैसा हो उस तरीके से पकाएं। तो हम तब तक तड़के का तैयारी कर लेते हैं। तड़के के लिए हमने जीरा, राई, करी पत्ता, हरी मिर्च और ये हींग लिया है। तो चलिए चलते हैं देखने के लिए केक। अब हमारा 20 मिनट हो चुका है तो हम केक देख लेते हैं, सॉरी ढोकला देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो हमारा ढोकला कितना ही राइस हो चुका है और कितना ही एकदम क्लीन चाकू निकला हुआ है। तो मतलब ये हमारा हो चुका है। आप भी इस तरीके से ज़रूर एक बार ट्राई करें, इसी तरीके से देखें। तो अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं और ठंडे करने के लिए रख देते हैं। फिर इसे कटिंग करेंगे। अब देख सकते हो कितना ही अच्छे से ये हो चुका है और ये हमारे हाथ में चिपकता भी नहीं है, तो आपको इसे भी पता चल जाएगा छू के भी। आप केक हमारा तैयार हो चुका है, ढोकला तैयार हो चुका है, सॉरी। तो इसे साइड से इस तरीके से हम निकाल लेंगे। हमारा ठंडा हो चुका है और इसे इस तरीके से पलट देंगे, इजीली ये निकल जाता है। और आप देख सकते हो इधर भी कितना अच्छे से सारे एयर पॉकेट्स साफ़ हो चुके हैं। तो आप इस तरीके से इसे हम कटिंग करेंगे। तो अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं। तो इस तरीके से कट करें और देखिए कितना ही स्पॉन्जी और कितना ही जालीदार बना हुआ है ये, बिल्कुल दुकान के जैसा एकदम बना हुआ है। तो आप एक बार ज़रूर इस तरीके से ट्राई करना। आप देख सकते हो कितना ही स्पॉन्जी है, हम दबा के दिखा रहे हैं, फिर बहुत स्पॉन्जी है। तो आप एक बार ज़रूर इस तरीके से ट्राई करना। तो हम इसे काट लेते हैं। आप देख सकते हो इस तरीके से हमने सभी को काट लिया है। आप अपने मन चाहे आकार में इसे काटें, जैसा आपका मन हो इस तरीके से काटें। छोटे बड़े जैसे टुकड़े करने चाहें आप कर सकते हो। देखिए कितना ही स्पॉन्जी और उतना ही अच्छा ये बना हुआ है।
तो हमने तड़के के लिए कढ़ाई चढ़ाया। कढ़ाई में हमने एक चम्मच तेल डाल दिया है। आप चाहें तो सादा तेल भी डाल सकते हो।
लॉन्ग वीडियो बन रहा है।
ये तेल गरम हो चुका है तो हमने अब राई और जीरा और ये हींग दे दिया है इसके अंदर। अब ये चटक जाएंगे तो हरी मिर्च और करी पत्ता डाल देंगे अच्छे से। जब सब चटक गए अब हमारे, इसमें हम अब दो चम्मच चीनी ऐड करेंगे। अगर छोटे चम्मच हो तो चार चम्मच डालें। हमने दो चम्मच चीनी ऐड किया है और इसमें आधा गिलास पानी डाल के इसे अच्छे से उबाल लेंगे। तो आप देख सकते हो हमारा ये उबल चुका है। तो अब हम गैस बंद कर दे रहे हैं और ये ढोकला के ऊपर अब गर्मा गर्म इसे डाल देंगे, जिससे ये बहुत ही अच्छा और टेस्टी लगेगा ढोकला खाने में हमारा। तो अब इस तरीके से ढोकले के ऊपर डालें, एक एक करके थोड़ा सारे इसके अंदर डाल दें और ये आराम से सारे पी जाएंगे रस और बहुत ही टेस्टी बनेंगी ये। आपको अभी ऐसे दिख रहे हैं, थोड़ा देर बाद ये पूरे सूख लेंगे, सारे सोख लेंगे। तो इस तरीके से ज़रूर बनाएं। आप देख सकते हो कितना ही स्पंजी बना और रस देखिए इसके अंदर कितना ही अच्छा भरा हुआ है, एकदम रसगुल्ले के जैसा स्पंजी बना हुआ है। एक बार ज़रूर आप इस तरीके से ट्राई करो। अगर पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करो और कमेंट में ज़रूर लिख के बताओ ये वीडियो आपको कैसा लगा। और फैमिली फ्रेंड के साथ भी शेयर करना ना भूलें। आप देख सकते हो कितना ही स्पंजी बना हुआ है। तो आप ज़रूर इस तरीके से एक बार ट्राई करना। Thank you for watching video.